Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, अभी हम सभी के मन में एक ही प्रश्न उठ रहा है कि एनटीए द्वारा नीट का result कब जारी किया जाएगा, क्योंकि अभी एनटीए ने Answer Key और OMR भी जारी नहीं की है। तो इस बार नीट का result डिले होने की संभावना है, क्योंकि अभी 13 अक्टूबर तक NEET application form phase two के registration है। इसके बाद 14 या 15 अक्टूबर तक Answer Key और OMR जारी हो सकती है। Answer Key और OMR चैलेंज के लिए कम से कम तीन दिन का समय दिया जाता है और दो दिन इसके प्रोसेसिंग में लग जाते हैं। तो ऐसी संभावना है कि NEET 21 का result 20 अक्टूबर तक जारी हो सकता है। समय के अनुसार परिस्थितियां बदलती रहती हैं। अगर एनटीए द्वारा फेज़ टू का registration सितंबर में ही कंप्लीट कर लिया करवा लिया होता तो result 10 अक्टूबर तक आ सकता था, मगर अभी थोड़ा सा डिले हो जाएगा। लेकिन कोई बात नहीं है, पेशेंस रखें, ये भी समय नज़दीक आता जा रहा है। आखिर समय किसी का इंतज़ार नहीं करता है। 20 अक्टूबर की डेट भी आने ही वाली है। तो जैसे ही Answer Key रिलीज हो जाएगी, OMR seat रिलीज हो जाएगी, इसके चैलेंज का ऑप्शन मिलेगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। result आने पर भी आपको वीडियो बनाकर बता दिया जाएगा। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।